सलामु आलेकुम मैं हूं सर एहसन दुल्ला बडेल फिर्स्टेर माथमेटिक्स बाइनॉमल थिरों की क्लास पड़ा रहा हूं मैं एक्सराइज 8.4 जनाव यह एक हमारे पास एक्सपेंशन है जिसके अंदर हमें विदाउट एक्सपेंडिंग फिर्स नेगटिव दिन निकालना जनाव बन प्लस एक्स की पावर एन के केस में टी आर प्लस वन का फॉम्ला होता है एन एन-1, N-2, N-3 दॉत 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 इन माइनस आर प्लस वन आपन आरक्टोरी कॉर्स नेगटिव तरम है क्या चीजक जनाव हमें यह पता है कि तरम हमारी चलती है 1 plus nx plus n n minus 1 n minus 2 n minus 3 and so on करके चलती है तो जनाब n यहां पर बराबर है 5 upon 2 के तो जनाब अगर आप 5 upon 2 को देखें तो यह 2.5 है basically तो अगर आप इस में से 1 minus करते हैं तो 2.5 में से 1 minus करेंगे तो 1.5 की वज़ा आप 0.5 आएगा और आप इसे तरीके से 2.5 में से 3 minus करते हैं तो minus 0.5 आएगा जिसकी वज़ा से हमें negative term मिलेगी तो जनाब यहां पर भी कुछ ऐसा ही है कि first negative term निकालनी है हमें उसको हम first negative term कहते हैं जो हमें power से अगर बड़ नंबर minus हो तो हमें negative term मिलती है तो हमने यह कहा कि जनाब अगर हमें first negative term चाहिए तो जनाब इस last bracket को negative होना पड़ेगा अगर यह last bracket negative हो गया तो इसकी वज़ा से यह तमाम negative हो जाएगा जारे एक minus सबको minus कर देगा जिसकी वज़ा से यह term पुरी की पुरी negative हो जाएगा तो जनाब यहां पर हमने n minus r plus 1 less than 0 that is negative लिए तो इसको हम लिख सकते हैं n plus 1 less than r क्योंकि यह r बज़ जाके add हो जाएगा अब r को उदर लिखें इसको उदर लिखें तो यह हो जाएगा r greater than n plus 1 जनाब n की value है हमारे पास 5 by 2 तो 5 by 2 में जब हम 1 plus करेंगे तो यह हो जाएगा 7 by 2 7 by 2 का मतलब है 3.5 r 3.5 से बड़े का मतलब है r हो गया 4 जनाब r कभी भी points में नहीं हो सकता जनाब equation 1 हमारी क्या बनेगी equation 1 बनेगी जनाब tr plus 1 हो जाएगा जनाब t4 plus 1 यह dot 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 का मतलब है कि हमें नहीं पता कि कितने brackets हैंगे लेकिन जब r हमें पता चल जाए तो जनाब जितना r होगा उतने factors होंगे तो r अभी 4 है तो इसका मतलब 4 factors होंगे तो जनाब यह लिखा आएगा n, n-1, n-2, n-3 तो आप देख सकते हैं 1, 2, 3, 4 अगर यह r की value 3 होती तो सिर्फ बनता n, n-1, n-2 जनाब upon में आएगा 4 factorial क्योंके r की value 4 है और x की power भी 4 आएगा क्योंके r की value 4 है जनाब अब यहां पर हम put कर देंगे n की जाएगा पर 5 by 2 क्योंके quotient में n 5 by 2 है और x की जाएगा put किया जाएगा 2x क्योंके quotient में आप देख सकते हैं के x जो है वो 2x है जनाब यह जाएगा t5 यह जाएगा n, n-1, n-2, n-3 divide में आएगा 4 factorial और इसको हम लिखेंगे 2x की power 4 जनाब अगर इसको हम खोल के लिखें तो यह जाएगा 5 by 2 इसको simplify कर लें 3 by 2 यह हो जाएगा 1 by 2 यह हो जाएगा minus 1 by 2 upon में 4 factorial को हमने खोल के लिख लिया यह जाएगा 16 x power 4 जनाब 3 से 3 cancel हो रहा है और 2, 2, 2, 2, 2, 16 से cancel हो जनाब answer बनेगा minus 5 by 8 x power 4 hence it is the first negative term तो जनाब अलहम्दुल्ल्ला अलापक कैसान है हमने exercise 8.4 को खतम किया अफ़ताम बजीर किया for further वीडियो सब्सक्राइब तो माई चैनल सर एहसन अब्दुल्ला बतायेगा जरूर किस तरह की वीडियो लगी क्या कमी पेशी है को और किस तरीके से इसको बहतर बनाया जा सकता है for tuition or inquiries contact 0336-8151-868 अपना खायर रखियेगा अल्ला हापस